नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर। एक सौ अड़सठवें हूल दिवस के मौके पर राष्ट्रीय जनता दल के कार्यकर्ताओं ने गुरुवार को पोखरा चौकी स्थित सिंधु कान्हू की प्रतिमा पर माल्यार्पण कर उनके बलिदान को याद किया। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे राजद नेता देवीशल हांसदा ने कहा कि संथाल हूल ही आज़ादी की पहली लड़ाई थी। आज़ादी की लड़ाई में अंग्रेजों के छक्के छुड़ाने वाले आदिवासियों के संघर्ष गाथा और उनके बलिदान को याद करने का यह खास दिन है। सिंधु, कान्हू, चांद भैरव, फूलो झानो आदि शहीदों को याद करते हुए अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ विद्रोह के प्रतीक के तौर पर हूल दिवस मनाया जाता है। उनके बलिदान को कभी भुलाया नहीं जा सकता है। राजद प्रदेश सचिव जितेश कुमार दास ने कहा कि अठारह के विद्रोह को अंग्रेजों के खिलाफ पहला विद्रोह बताया जाता है, लेकिन इससे पहले 30 जून 1855 को सिंधु कान्हू के नेतृत्व में साहेबगंज जिले के भोगनाडीह गांव से विद्रोह शुरू हुआ था। इस मौके पर सिंधु ने नारा दिया था, करो या मरो अंग्रेजों, हमारी माटी छोड़ो। इसी दिन को बहुजन आंदोलन में हूल दिवस कहा जाता है। कार्यक्रम में युवा नेता सह पंचायत समिति सदस्य प्रमोद पंडित, कार्यकारी नगर अध्यक्ष कंचन यादव, अल्पसंख्यक नेता अफरोज आलम, जुलकर अंसारी, राजेश रंजन यादव, युवा जिलाध्यक्ष मोहम्मद अली, छात्र नेता अदिति नंदन, दुमका प्रखंड सचिव पंकज यादव, संतोष मंडल, विकी शर्मा, सोनू सिंह, शेष कुमार, अरुण कुमार, मुन्ना यादव, रोशन पांडे, वीरेंद्र यादव सहित दर्जनों लोग शामिल थे। वी Time News के लिए दुमका से किशोर कुमार की रिपोर्ट।